Akshay Kumar ने अब एक ऐसा काम किया है जिसके बाद Akshay Kumar की तो तारीफ हो रही है, लेकिन Shahrukh Khan और Ajay devgan की इंसल्ट हो रही है और लोग कह रहे हैं कि इन लोगों में ज़रा भी शर्म नहीं है। आपको बता दें कि Akshay, Ajay और Shahrukh, इन तीनों में कॉमन चीज़ ये है कि लॉकडाउन के दौरान इन्होंने Ad किया था vimal Paan masala का। Shahrukh और Ajay ने इससे पैसा कमा लिया, सभी तरफ पोस्टर्स भी लगे, लोगों ने इनकी किरकिरी की, लेकिन इन्होंने ट्रोलर्स को जवाब नहीं दिया। फिर Akshay Kumar ने जब Ad किया तो Akshay Kumar को लोगों ने कॉल आउट किया और Akshay Kumar वो एक्टर हैं जो लोगों की सुनते हैं। तुरंत Akshay ने रिएक्ट करते हुए कहा कि वो अपना कॉन्ट्रैक्ट Paan masala वाली ब्रांड के साथ रिन्यू नहीं करेंगे और उनसे गलती हो गई है, आगे वो इस चीज का ध्यान रखेंगे। तब Akshay Kumar ने ट्वीट के फॉर्म में ये बात कही थी, लेकिन अब Akshay Kumar ने पब्लिकली माफी मांगी है। Akshay Kumar हाल ही में सीधी बात शो में पहुंचे थे और इसी दौरान जब होस्ट ने Akshay Kumar से पूछा कि जिंदगी में किस बात का रिग्रेट है, किस बात पर आप सॉरी करना चाहते हैं और कौन सी ऐसी चीज़ है जिसे सोचकर आपको लगता है कि काश मैं ये नहीं करता, तो उस पर Akshay Kumar ने बिना झिझकते हुए अपनी गलती मानी और कहा कि मैंने जो इलायची वाला Ad किया था वो मुझे नहीं करना चाहिए था, ये मुझे लगता है। Akshay Kumar ने कहा कि बाद में मुझे जब रियलाइज़ हुआ कि मुझसे गलती हुई है तो मैंने पब्लिकली माफ़ी भी मांगी और मुझे ऐसा लगता है कि लोग गलती करके संभलते हैं, तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ है कि मैंने गलती की, उसके बाद मैंने गलती को स्वीकारा और बात संभली भी। आपको बता दें कि vimal का Ad करने के बारे में Akshay को लेकर खबरें आई थी कि Akshay Kumar ने इस Ad के लिए 100 करोड़ चार्ज किए थे। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है ये तो नहीं कह सकते, बट Akshay ने तभी क्लियर कह दिया था कि ये उनसे गलती हुई है और आगे वो इस कंपनी के साथ अपना कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं करेंगे। तो बहुत बड़ी बात है, इतने बड़े सुपरस्टार होने के बावजूद Akshay Kumar ने अपनी गलती मानी है और पब्लिक से माफ़ी मांगी है। वहीं बात करें Ajay devgan और Shahrukh Khan की, तो इस मामले में वो मात खा गए। उन्होंने कभी इस मामले में पब्लिक से माफ़ी नहीं मांगी और ना ही अपनी गलती को स्वीकारा।